जय हिंद साथियों। साथियों आज का जो क्लास होगा वह होगा नाइन्थ क्लास, ठीक है। और कृषि के प्रकार पढ़ेंगे, इसमें किस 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 प्रकार की कृषि के बारे में बताया गया है, टोटल देखेंगे, ठीक है। जितना भी सवाल होगा कंप्लीट कर दिया जाएगा, ठीक है। आप वीडियो स्किप ना कीजिएगा और दोस्तों को जरूर से जरूर शेयर कीजिएगा, ठीक है। बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर और देखते हैं क्वेश्चन क्या है, ठीक है। देखिए इसका क्वेश्चन किस प्रकार से दिया है कृषि के प्रकार का। देखिए पहला क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा सवाल है। सवाल है साथियों, इसमें बोला गया है कि स्थानांतरणशील कृषि की शुरुआत सर्वप्रथम कहाँ हुई थी। स्थानांतरणशील कृषि का जो शुरुआत हुआ था सर्वप्रथम कहाँ पे हुआ था? तो बहुत अच्छा सवाल है साथियों, इसका जो शुरुआत हुआ था वो हुआ था थाईलैंड में, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो आप चैनल में नए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, दोस्तों को जरूर से जरूर शेयर कीजिएगा, ठीक है। और आप टेलीग्राम में नहीं जुड़े तो टेलीग्राम में भी जुड़ जाइएगा, ठीक है। बढ़ते हैं आगे सवाल की ओर। देखिए नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट है साथियों झूम है। झूम जो है वह साथियों कृषि खेती का एक प्रकार है, झूम जिसे झूम का खेती भी कहा जाता है, ठीक है। आगे सवाल है लदांग संबंधित है। लदांग जो संबंधित है वो किससे है? तो स्थानांतरितशील कृषि से संबंधित है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आगे की ओर बढ़ते हैं साथियों, सवाल है लदांग चालवासी कृषि किस देश से संबंधित है? किस देश से संबंधित है साथियों? तो वह संबंधित है मलेशिया से, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे बढ़ते हैं सवाल की ओर। आगे सवाल है सामान्य जीवन निर्वहन कृषि श्रीलंका में किस नाम से जानी जाती है? किस नाम से जानी जाती है? तो चेना के नाम से जानी जाती है, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है साथियों, सवाल है थाईलैंड में की जाने वाले स्थानांतरित कृषि को किस नाम से जानी जाती है? थाईलैंड में जो कृषि होती है उसको किस नाम से जानी जाती है साथियों? उसको जानी जाती है तमराई के नाम से, करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं साथी सवाल की ओर। आगे सवाल है वियतनाम एवं लाओस में किस लाओस में जो जाने वाली स्थानांतरित कृषि को कहा जाता है वो कहा जाता है रे के रे खेती कहा जाता है, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है साथियों, सवाल है म्यांमार में की जाने वाली स्थानांतरणशील कृषि किस नाम से जानी जाती है? तो तुग्यांग नाम से जानी जाती है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों truck farming, truck farming, truck farming का अभिप्राय है क्या है? ट्रक फार्मिंग का अभिप्राय क्या है साथियों? तो इसका आंसर है बागवानी कृषि, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है महानगरों के बाहरी भाग में की जाने वाली फलों, सब्जियों एवं फलों की गहन कृषि को कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है? बाजार कृषि, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों डेयरी, डेयरी फार्मिंग के लिए आवश्यकता होती है किसकी? तो अधिक पूंजी, अधिक श्रम की आवश्यकता होती है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों मिली जुली खेती, मिली जुली खेती का क्या तात्पर्य है? तो पशुपालन और कृषि साथ साथ करना, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है बागानी कृषि की प्रमुख विशेषता क्या है? बागानी कृषि जो होता है साथियों उसका जो प्रमुख विशेषता है वह है एक फसल उत्पादन, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है विश्व में बागानी कृषि का सर्वाधिक विकास कहाँ हुआ था? तो दक्षिण पूर्व एशिया में हुआ था, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है सघन खेती के लिए खेतिहार क्षेत्र होना चाहिए, तो सिंचित संचित खेत होना चाहिए, साफ सुथरा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे सवाल है साथियों, बिना सिंचाई की सहायता से की जाने वाली तर खेती के लिए वार्षिक वर्ष कितनी कितनी मात्रा आवश्यक होती है? तो 200 सेमी से अधिक होनी चाहिए, करेक्ट हो जाएगा। आगे सवाल है साथियों, सर्वाधिक सघन खेती प्रचलित है, तो कहाँ पे प्रचलित है? तो ये जापान में प्रचलित है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, बागानी कृषि के अंतर्गत नहीं आता है, तो चावल जो है वो नहीं आता है बागानी कृषि के अंतर्गत। नेक्स्ट है, खाद्य कृषि के अंतर्गत नहीं आता है, तो खाद्य कृषि के अंतर्गत गन्ना की खेती नहीं आता है, मतलब गन्ना की कृषि जो होता है वो खाद्य के अंतर्गत नहीं आता है। आगे सवाल है साथियों, किस प्रकार की कृषि के अंतर्गत बड़े बड़े फार्मों की स्थापना करके कारखानों की भांति किसी एक ही फसल की कृषि की जाती है? तो रोपण अथवा बागवानी कृषि करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, विश्व में किस प्रकार की कृषि का सर्वाधिक प्रचलन है? तो स्थान वृद्ध कृषि का करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल है, स्थानशील कृषि के बिल्कुल विपरीत पद्धति है, तो क्या है? स्थान वृद्ध कृषि करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, किस प्रकार की कृषि में फसलों का अत्यधिक उत्पादन प्राप्त करने के लिए भूमि की आवश्यक भूमि की प्रत्येक इकाई पर अधिक मात्रा में पूंजी एवं श्रम का प्रयोग किया जाता है? तो गहन कृषि करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, विस्तृत आकार वाले खेतों पर यांत्रिक विधियों की की जा यांत्रिक विधियों से की जाने वाली जो कृषि कहलाती है वो विस्तृत कृषि कहलाती है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, व्यापारिक स्तर पर व्यापारिक स्तर पर की जाने वाली सब्जियों एवं फलों की कृषि उसके परिवहन में ट्रकों का अधिक उपयोग होता है, तो क्या कहलाता है? ट्रक फार्मिंग करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, पूर्व सोवियत संघ का स्टेपी, संयुक्त राज्य अमेरिका का मध्यवर्ती एवं पश्चिमी मैदानी भाग, कनाडा का प्रेयरी क्षेत्र, अर्जेंटीना का पंपास क्षेत्र तथा ऑस्ट्रेलिया का डाउन्स क्षेत्र किस प्रकार की कृषि के लिए प्रसिद्ध है? तो विस्तृत कृषि के लिए प्रसिद्ध है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, कौन ट्रक फार्मिंग का दूसरा नाम है? तो विपणन जो है वो विपणन बागवानी जो है वो किसका है? फार्मिंग है, वो ट्रक फार्मिंग का दूसरा नाम है। आगे सवाल है, आगे नेक्स्ट सवाल है साथियों कि गहन कृषि से संबंधित नहीं है, गहन की जो खेती होती है वो किससे संबंधित नहीं है ये बताना है। तो कनाडा में जो है वो गहन की कृषि की खेती नहीं होती है, सिर्फ वहाँ गेहूँ की कृषि की खेती होती है, ठीक है। आगे सवाल है साथियों, एशिया महाद्वीप के मानसूनी जलवायु वाले क्षेत्रों तथा जहाँ जनसंख्या का बहुत अधिक घनत्व पाया जाता है, जिसमें कृषि जिसमें किस प्रकार की कृषि पाई जाती है? तो गहन जीविका कृषि करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, सवाल है, रेशम के उत्पादन हेतु व्यापारिक स्तर पर पेश रेशम के कीड़ों का पालन किया जाना क्या कहलाता है? तो सेरीकल्चर कहलाता है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, व्यापारिक उद्देश्यों की पूर्तियों हेतु समुद्री जीवों उत्पादन की क्रिया क्या कहलाती है? तो मेरीकल्चर कहलाती है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, व्यापारिक स्तर पर की जाने वाली मछली पालन क्रिया को क्या कहते हैं? तो पीसी कल्चर कहते हैं मछली पालन करने वाली क्रिया को, ठीक है। आगे सवाल है साथियों, वनों संरक्षण एवं वनों संरक्षण एवं संवर्धन से संबंधित कहलाता है तो क्या कहलाता है? वो सीवी कल्चर कहलाता है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, व्यापारिक स्तर पर की जाने वाली फूलों की कृषि को क्या कहते हैं? तो फ्लोरिकल्चर कहते हैं, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, व्यापारिक स्तर पर की जाने वाले विभिन्न प्रकार के फलों का जो उत्पादन कहलाता है वो हार्टिकल्चर कहलाता है, फलों का उत्पादन। आगे सवाल है साथियों, व्यापारिक स्तर पर शहद उत्पादन किया जाने वाले जो पालन होता है उसको शहद जो उत्पादन करता है बहुत मात्रा में उसको क्या कहते हैं? तो एपीकल्चर कहते हैं शहद उत्पादन करने वाले को। आगे सवाल है, जमीन पर फैलने वाले सब्जियों को व्यापारिक कृषि भी कहलाती है, लेकिन उसे ओरेलीकल्चर भी कहा जाता है। आगे सवाल है, सेरीकल्चर का जो संबंध है वो किससे? रेशम कीट से सेरीकल्चर का संबंध है। साथियों इसको दूसरे तरीका से भी पूछ सकता है कि रेशम कीट का जो संबंध है वह किससे है, तो आपको बताना है सेरीकल्चर। ये भी पूछ सकता है सेरीकल्चर का संबंध किससे है, तो रेशम कीट से, ठीक है। आगे नेक्स्ट सवाल है, मेरीकल्चर में किसका उत्पादन किया जाता है? तो समुद्र जीवों का, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, सोपान कृषि कहाँ की जाती है? तो पहाड़ों के ढलानों पर की जाती है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल है, झूम कृषि कहाँ पर की जाती है? तो उत्तर पूर्व भारत में की जाती है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल है, सेरीकल्चर का जो संबंध है वो किससे है? तो रेशम कीट से है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, मेरीकल्चर में किसका उत्पादन किया जाता है? तो समुद्र जीवों का किया जाता है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, सोपान कृषि कहाँ पे की जाती है? तो पहाड़ों के ढलानों पे की जाती है सोपान की कृषि। आगे है सवाल, झूम की कृषि क्या पर की जाती है? जो झूम की कृषि जो की जाती है तो उसको किधर होता है? झूम कृषि कहाँ पे किया जाता है? तो उत्तर पूर्व भारत में किया जाता है झूम की कृषि। आगे है, किस प्रकार की कृषि में फसलों का अधिक उत्पादन प्राप्त करने के लिए भूमि प्रत्येक इकाई पर अत्यधिक मात्रा में पूंजी एवं श्रम प्रयोग किया जाता है? तो गहन कृषि करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, विस्तृत आकार वाले खेतों पर यांत्रिक विधियों की जाने वाली कृषि क्या कहलाती है? तो विस्तृत कृषि कहलाती है, करेक्ट हो जाएगा। तो साथियों कृषि के प्रकार से रिलेटेड जो सवाल था वो टोटल तैंतालीस सवाल था, ठीक है। कल फिर मिलेंगे नया चैप्टर और नया क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय।